हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? मैं आपका नीलेश भी अब बहुत बहुत स्वागत करता हूँ super fast classes YouTube channel पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे ये हिंदी का मॉडल पेपर ऑफिशियली ये बोर्ड के द्वारा, जी हाँ मेरे दोस्त UP Board के द्वारा जारी किया गया है आप लोग का जो 2024 यानी कल, ठीक है, 22 फरवरी को एग्जाम होने वाला है उसके लिए। चलो इसको पूरा पूरा हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो डिटेल में मैं सॉल्व नहीं करूंगा, जैसे इधर ये जो संदर्भ व्याख्या होता है मैं केवल पार्ट का नाम बता दूंगा, डिटेल्ड में आप लोग को मैं पीडीएफ दे दूंगा। देखो ये पूरा पूरा इसका पीडीएफ है सोल्यूशन के साथ, ठीक है, देख सकते हो ये पूरा इसमें संदर्भ व्याख्या किया गया है, तो ये पीडीएफ मैं दे दूंगा आपको, इसमें से आप डिटेल में पढ़ते रहना। चलो सबसे पहले मैं इसको 15 से 20, 20 मिनट के अंदर या 25 मिनट के अंदर इसको पूरा पूरा पहले मैं सॉल्व करा देता हूं। चलो शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्टिंग के, और अंत में अब मैं आपको बता दूंगा कि इसका पीडीएफ सॉल्यूशन के साथ आपको कहां कैसे मिलेगा। चलो सबसे पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे देख सकते हो। सबसे पहले जो 20 मार्क के एमसीक्यू वाले हैं, ओएमआर बेस्ड वाले हैं, उनको सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक है। यह ऐसा भी पूछा जाता है कि बाबू गुलाब राय किस युग के निबंधकार है। सिंपल शुक्ल युग आप लोग याद रखना, शुक्ल युगीन ये लेखक है, ठीक। दूसरा क्वेश्चन है चिंतामणि किस विधा की रचना है। चिंतामणि की विधा हमें बताना है, चिंतामणि निबंध विधा की रचना है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने लिखा हुआ है। अगला है थर्ड नंबर क्वेश्चन, गबन किसकी रचना है। देखो गबन, गोदान या फिर कर्मभूमि, रंगभूमि, इन सब के रचनाकार जो है वो मुंशी प्रेमचंद है। आगे देखते हैं प्रश्नोत्तर संख्या चार। प्रश्नोत्तर संख्या चार है कि शुक्ल युग की समय होती है, हमें शुक्ल युग की समय सीमा बतानी है, समय अवधि बतानी है। आप लोग देख सकते हो इसमें कई सारा ऑप्शन दिए हुए, तो शुक्ल युग की जो समय सीमा होगी वो सही ऑप्शन 1919 से 1938 ईस्वी होगी। और शुक्ल युग को आप लोग याद रखना छायावादी युग के भी नाम से जाना जाता है, ठीक है, प्रसाद युग के भी नाम से जाना जाता है, अलग अलग कई नामों से जाना जाता है, ठीक। तो कंफ्यूज नहीं होना अगर यहाँ पे छायावादी युग दे दे तो छायावादी युग या शुक्ल युग बात एक ही हुआ, जिसकी समय सीमा उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ अड़तीस तक, और हंड्रेड परसेंट आप लोग एग्जाम में ये प्रश्न आना ही आना है। चलो आगे चलते हैं। ये बोर्ड द्वारा जारी मॉडल पेपर है तो वेरी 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 इससे इंपॉर्टेंट कुछ नहीं हो सकता। इसमें से सेम टू सेम डायरेक्ट कई सारे क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में फंसेंगे। अगला चलते हैं, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है। देखो नीड़ का निर्माण फिर और एक क्या भूलू के याद करूं, ये दो रचनाएं हैं जो आत्मकथा विधा पे आधारित रचना है और किसकी है, तो हरिवंश राय बच्चन जी की। पांचवा क्वेश्चन भी क्लियर। छह नंबर है कि प्रिय प्रवास किस युग की रचना है। देखो प्रिय प्रवास किस युग की रचना है, हमें युग बताना है। युग से पहले हम लोग सबसे पहले जानते हैं इसके लेखक कौन है, क्योंकि हमें लेखक का नाम भी पूछा जाता है कि प्रिय प्रवास के रचनाकार हैं। तो देखो प्रिय प्रवास के रचनाकार अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं, ठीक है। और इसको प्रिय प्रवास ये जो है आ, ये खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य ये माना जाता है, ठीक है। खड़ी बोली मीन्स वही हिंदी, हिंदी का ये प्रथम महाकाव्य माना जाता है, हिंदी भाषा में लिखा हुआ प्रिय प्रवास, जिसको लिखा है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने, ठीक। अब इसकी इसका युग पूछा जा रहा है तो चलो इधर ऑप्शन क्या दिया है इसको हम लोग देख लेते हैं। एक मिनट इधर आ जाते हैं। देखो इसके लिए हमें ऑप्शन दिया है कि द्विवेदी युग, भारतीय युग, प्रगतिवादी युग या फिर छायावादी युग। प्रश्नोत्तर संख्या छः है, तो इसके लिए आपका सही ऑप्शन द्विवेदी युग हो जाएगा। यह द्विवेदी युग की रचना है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। सातवां प्रश्न है मधुशाला किसकी रचना है। भाई मधुशाला, Very very important, very very important है मेरे भाई मधुशाला। हरिवंश राय बच्चन जी की रचना है, काव्य विधा की रचना है, ठीक है। और देखो ये क्वेश्चन ना यहाँ एक मिनट मुझे अभी याद आ गया, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन अभी मैं ये यूपी पुलिस का एग्जाम देकर आया हूँ, ठीक है, तो इसमें भी पूछा गया था। एक मिनट मैं आपको निकालता हूँ हिंदी वाला सेक्शन, ठीक है। अट्ठारह तारीख को ये मेरा एग्जाम था, इधर मैं दिखाया था, हालांकि ये पेपर लीक हो चुका वो बात अलग है, ठीक है। यहाँ पे एक मिनट, ये देखो यहाँ पे ये देखो पेज नंबर तेरह पे ये हिंदी वाले सेक्शन में देखो ये पूछा गया कि हिंदी भाषा की सबसे लोकप्रिय रचनाओं में से एक मधुशाला के लेखक हैं। और देखो आपकी ये मॉडल पेपर में भी ये क्वेश्चन है कि मधुशाला किसकी रचना है। तो ऐसा नहीं है कि ये जो सब चीज़ें पढ़ रहे हो आपके केवल बोर्ड एग्जाम में ही काम आएगी, आगे चलकर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम भी दोगे, ठीक है, तो उसमें भी ये सारी चीज़ें काम आएगी। देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया था कि हिंदी भाषा की सबसे लोकप्रिय रचनाओं में से एक मधुशाला के लेखक हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये माखनलाल चतुर्वेदी, मैथिली शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, हरिवंश राय बच्चन, ये सारा ऑप्शन दिया मैंने यहाँ पे सही मारा है क्योंकि मैं पहले से पढ़ रखा हूँ, ठीक है, आपको पढ़ाते पढ़ाते ये चीज़ें मुझे याद हैं। तो चलो, और देख सकते हो ये पूरा पूरा ये पेपर है। चलो इसको, इसको मैं साइड में रखता हूँ। देखो ये पेपर दिखाने का मतलब यही है कि आप मन से पढ़ो, ये चीज़ें आपके आगे भी काम आएंगी। आगे चलते हैं अगले प्रश्न में। अगले प्रश्न पे Bharat Bharati, very very important रचना है भाई। भारत भारती किसकी रचना है हमें ये बताना है। भारत भारती किसकी रचना है? सियाराम शरण गुप्त, ये भी एक काव्य विधा की रचना है, ठीक है। और चलो सीधे मैथिली शरण गुप्त पे लगाओ, आगे चलते हैं, ठीक है, टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं। आधुनिक काल कब से माना जाता है? उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरालीस से अब तक, और उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ तिरालीस से अब तक, ठीक है, और उन्नीस सौ सैंतालीस से आ, अब तक का जो समय है उसको स्वातंत्रोत्तर युग कहा जाता है। तो आधुनिक काल कब से कब तक माना जाता है? तो अठारह सौ तिरालीस से अब तक का जो समय है, और इसको कई कालों में विभाजित किया गया है, ठीक है। चलो जैसे द्विवेदी युग या फिर छयवादी युग, अलग अलग युगों में इसे विभाजित किया गया है आधुनिक काल को। तो आधुनिक काल कब से कब तक है? तो अठारह सौ तिरालीस से अब तक का जो समय है उसको आधुनिक काल के अंतर्गत रखा गया है। अगला प्रश्न दस नंबर की मतीराम किस युग के कवि हैं? मतीराम एक प्रसिद्ध रीतिकालीन कवि हैं, ठीक है, और उनकी और इनकी रचना मतीराम की आप याद रखना काफी आपके एग्जाम में आता है, ललित ललाम, ठीक है, ललित ललाम। और इसके अलावा एक और इनकी रचना है ललित ललाम के अलावा रसराज, ठीक है, रसराज जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इनकी ये दो रचनाएं याद रखना, मतीराम के आ, मतलब जो मतीराम है वो रीतिकालीन कवि है और इनकी रचनाएं ललित ललाम और रसराज है, ठीक। चलो आगे चलते हैं ग्यारहवें प्रश्न पे। अब ये आपके एक तरह से व्याकरण से संबंधित प्रश्न हो गए, ये आपके हिंदी गद्य पद्य से संबंधित प्रश्न थे। हास्य हास्य रस का स्थायी भाव भाई हास होता है, हाँ सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात मलो निर्मली सल्प आत्म प्रकाश, ओके, इसमें हमें अलंकार पूछा जा रहा है। सिंपल ये आपके आ, किसी ना किसी, मुझे याद नहीं आपके ये किस चैप्टर, आई थिंक ये किसी ना चैप्टर, किसी आपके पद्य वाले चैप्टर में ये लाइन दी गई है, ठीक है। अब इसमें अलंकार पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर बारह में, ठीक है। आप लोग देख सकते हो उपमा, उत्प्रेक्षा, रूपक, श्लेष, तो सही होगा आपका उत्प्रेक्षा अलंकार इसमें। उसके बाद तेरह नंबर प्रश्न की रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? चरण, पंक्ति या पाद, ठीक है, चार। आप चलो आगे चलते हैं।
अगले क्वेश्चन पे एक मिनट, अगला क्वेश्चन चौदह नंबर की आकर्षण शब्द में उपसर्ग का प्रयोग, उपसर्ग जो किसी शब्द के पहले लगकर उसका अर्थ परिवर्तित कर दे तो आकर्षण, इसमें हमें आ उपसर्ग लगा है, डी वाला ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चौदह के लिए डी वाला ऑप्शन क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर रचना के आधार पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, रचना के आधार पर वाक्य के भेद है। भाई नया वाक्य का स्वरूप जो नया टॉपिक जुड़ा है उससे रिलेटेड प्रश्न है। रचना के आधार पर वाक्य का स्वरूप दो, पाँच, छः या फिर तीन हमें बताना है क्वेश्चन नंबर पंद्रह में। तो देखो रचना के आधार पर आपके तीन हो जाएंगे और अर्थ के आधार पर पूछ दे तो आठ हो जाएंगे, ठीक। रचना के आधार पर वाक्य के कितने प्रकार, तो तीन, और अर्थ के आधार पर आठ। बाकी इसको मैंने डिटेल में आ, मतलब इसको पढ़ा रखा है लगभग पचास मिनट की एक वीडियो में, ठीक है, जिसमें मैंने लगभग तीस पूरा पूरा कॉन्सेप्ट पहले पढ़ाया है और उसके बाद तीस ऑब्जेक्टिव भी कराया है। लेकिन अब आपके पास वो देखने का मतलब टाइम नहीं भाई, पचास मिनट एक नंबर के लिए आप क्यों वेस्ट करोगे, छोड़ो इसको, डिटेल में मत पढ़ो। आप देखना यही क्वेश्चन कई आ, मतलब पेपर सेटों में आ जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, पीताम्बर में कौन सा समास है भाई? पीताम्बर पीला है वस्त्र जिसका, अर्थात इस अर्थात श्री कृष्ण हो जाएगा, तो यह तीसरा अर्थ निकल रहा है तो यहाँ बहुव्रीहि समास हो जाएगा। आंसू का तत्सम रूप है, आंसू का तत्सम रूप भाई अश्रु हो जाएगा, सिंपल, यहाँ अश्रु, ये सब गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, यहाँ पे देख सकते हो कि कर्तृवाच्य में किसकी प्रधानता होती है। देखो यहाँ कर्तृवाच्य में हमें किसकी प्रधानता होती है ये पूछा है, तो कर्तृवाच्य में कर्ता की प्रधानता होती है, ठीक है। और देखो ये वाच्य, जो ये भी नया टॉपिक जुड़ा है वाच्य वाला, ठीक है। तो वाच्य में आप लोग याद रखना कितने वाच्य, ये पूछ सकता है कि वाच्य के भेद हैं, तो तीन भेद हैं, ठीक है, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। क्लियर भाई, क्लियर भाई, ठीक है। और कर्तृवाच्य में कर्ता की प्रधानता, कर्मवाच्य में कर्म की, कर्तृवाच्य में कर्ता की प्रधानता और कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता और भाववाच्य में भाव की प्रधानता हो जाएगी, सिंपल, ठीक। चलो, और वाच्य कितने प्रकार, तो तीन प्रकार, ये भी याद रखना, कई पेपर सेटों में ये भी पूछा जाएगा कि वाच्य के प्रकार हैं दो, चार, तीन, इनमें से कोई नहीं, ऐसा ऑप्शन दे देगा तो तीन, ठीक। चलो आगे चलते हैं, उन्नीस नंबर प्रश्न है कि ताभ्य शब्द में वचन एवं विभक्ति है। देखो ये वचन विभक्ति वाला ये काफ़ी डिस्टर्बिंग ये होता है, ठीक है, और ये एक क्वेश्चन इससे पूछा जाएगा और इसमें आपका नाम विभक्ति में केवल एक ही प्रश्न पूछा जाएगा और वो तद और युष्मद इन्हीं दो का पूछा जाएगा। इसके अलावा जो पहले आया करता था वो मतलब लिख ये सॉरी मतलब जैसे बालक का या फिर लता का, मधु का, नदी का, वो सब नहीं आएगा। और ना ही यहाँ पे धातु रूप जैसे पट धातु, लिख धातु जो पहले आया करता था नहीं आएगा अब, सिंपल। उसके जब ये जो नए टॉपिक जुड़े हैं इनसे क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ ताभ्य शब्द में वचन एवं विभक्ति हमें बताना है, तो ताभ्य, ताभ्य में हमें कौन सा वचन एवं विभक्ति है यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, ये तद का है तो आ, वह का, तो यहाँ पे षष्ठी विभक्ति, सप्तमी, षष्ठी या फिर चतुर्थी। तो देखो इसका सही ऑप्शन क्वेश्चन नंबर उन्नीस के लिए चतुर्थी विभक्ति, इसमें बहुवचन हो जाएगा, ठीक। चलो आगे देखते हैं प्रश्न संख्या बीस, निम्नलिखित में से सर्वनाम, सर्वनाम है भाई यानी प्रोनाउन जो नाउन के स्थान पर प्रयोग हो वह भाई ही सी इट, ये क्या होता है, ही सी इट, देखो ही सी इट दे आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा, ये सब क्या होते हैं, प्रोनाउन होते हैं जो नाउन के स्थान पे यूज होते हैं। तो प्रोनाउन मीन्स वही सर्वनाम, सिंपल ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। चलो आगे चलते हैं। ये हम लोग के बीस एम सी क्यू हो गए खंड अ के अंतर्गत। अब देखो खंड अ के बाद खंड ब आप लोग का वर्णनात्मक प्रश्न स्टार्ट होता है, इसको करते हैं। पहला प्रश्न आपका गद्यांश से संबंधित रहेगा, दो गद्यांश दिया रहेगा और दोनों से रिलेटेड तीन तीन आपका प्रश्न पूछा रहेगा, जो आप करो दोनों में से कोई एक करना होता है। तो देखो पहला देखो, यह कोई बात नहीं कि एक ही स्वभाव और रुचि के लोगों में ही लोगों में ही मित्रता हो सकती है, यही से आप पहचान गए। ये आपका मित्रता वाले चैप्टर है जिसको लिखा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो सिंपल इसका गद्यांश का संदर्भ लिख लोगे, जो भी ये रेखांकित अंश किया गया इसकी व्याख्या आप करते रहना। बाकी ये पीडीएफ में अभी आपको बता दूंगा अंत में कि कैसे मिलेगा, इसमें आ, सारी चीज़ें डिटेल में पीडीएफ में लिखी हुई हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें अभी मैं आपको बता दूंगा, तो आप उसमें से देख देख कर भी कर सकते हो। ये तीसरा प्रश्न है, इसका उत्तर दे दोगे, पढ़ोगे तो आपको आसानी से मिल जाएगा, तो छः मार्क मिल जाएगा। इसको करो, बाकी आपके पास ऑप्शन भी होता है कि अगर वो नहीं आ रहा है तो ये करो, ठीक है। दोनों आ रहा है तो दोनों में से जिसका आप आंसर सही अच्छे से लिख सकते हो, ठीक है, उसको कर लो, ठीक, लेकिन दोनों में से कोई एक ही करना होता है। अब देखो यह क्या है कि हे भगवान, तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परमपिता की इच्छा के विरुद्ध। परमपिता मीन्स यहाँ भगवान, भगवान की बात की जाइए, ठीक है। ये ममता कहती है, ठीक है, जब उसके पिता मतलब अनैच्छिक धन <laughs> अपने घर लाते हैं तो उस मतलब बोलती है ममता कि हे भगवान, तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, मतलब कहने का मतलब कि फ्यूचर के लिए आप इतना आयोजन कर रहे हैं, ये क्यों इतना मतलब ये खराब धन इकट्ठा कर रहे हैं, ममता कहती है, ठीक है। तो ये जो सेकंड चैप्टर है आपका ना ममता वाला, ठीक है, जिसको लिखा है जयशंकर प्रसाद ने, उससे ये पंक्ति ली गई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जल्द समझ में नहीं आती है तो इसको आप देख लेना और आना ही आना है आपके बोर्ड एग्जाम में। तो इसका आप सिंपल अब गद्यांश का आप संदर्भ लिख लेना, रेखांकित अंश से इसकी व्याख्या आप करते रहना, ठीक, और एक ये प्रश्न है पढ़ोगे तो इसका भी आंसर मिल जाएगा। बाकी मैं अगले प्रश्न पे चलता हूँ। तो ये तो हम लोग का पहला प्रश्न रहा, ठीक है। दूसरा प्रश्न देखो, अब दूसरा प्रश्न क्या रहेगा, अब ये पद्यांश से आपका रहेगा। जैसे यहाँ ऊपर दो गद्यांश थे, यहाँ अब दो पद्यांश रहेंगे, ठीक है। दो पद्यांश में से आपको एक पद्यांश का उत्तर लिखना होगा, उसके उससे रिलेटेड तीन मतलब प्रश्न पूछे रहेंगे, तीनों प्रश्न का उत्तर लिखोगे तो छह मार्क मिल जाएगा। अब देखो, चरण कमल बंदौ हरिराय जाकी कृपा पंगुली पंगु गिरी लघु, ओके, मतलब ये वो मतलब यहाँ पे कहा जा रहा है कि चरण कमल बंदौ हरिराय, मतलब आपके कमलवत चरणों की कृपा हो जाने के कारण जाकी कृपा पंगु गिरी लगी, मतलब वही कहने का मतलब कि गूंगा भी एक आप पढ़े हो ना अपने, क्योंकि जैसे गूंगा बोलने लगता है, आ, जो आ, लंगड़ा होता है वो पर्वत को लांघ जाता है, ये क्या कौन कहता है भाई, ये सूरदास जी का पद है। आपका पहला ही चैप्टर जो पद है उसमें ये सूरदास मतलब आ, बोलते हैं, सिंपल। तो ये पद से लिया गया है, तो आप इसकी संदर्भ व्याख्या करते रहना, ठीक। बाकी इसका पढ़े ही हो, ठीक। देखो अंधे को सब कुछ दर्शाए, यानी अंधे को सब कुछ दिखने लगता है, बहिरा बहरों को सब कुछ बहिरो सुने, बहरा सुनने लगता है, सब कुछ सुनने लगता है और गूंगा गूंगा बोलने लगता है, ठीक है। तो ये चलो ये सब आप करते रहना। बाकी मैं बता दिया, ये आपका जो पद्यांश है आपका एक पद नामक चैप्टर है, पहला ही आई थिंक चैप्टर है सूरदास जी द्वारा लिखित, उससे लिया गया है, ठीक। तो आप लिख देना इसका संदर्भ, रेखांकित अंश की व्याख्या कर देना। एक ये अलंकार पूछा गया है, उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो इसमें भाई, इसमें पंक्तियों में भाई रूपक अलंकार होगा, ठीक। चलो बाकी इसका सोल्यूशन मैं डिटेल में दे दूंगा। अथ वाला है, यहाँ पे देखो सुनी सुंदर बैन सुधारे साने सयानी जानकी जानी वली तीछे करी नैन तीने। ये देखो ये जब राम लक्ष्मण और सीता, ठीक है, ये वनवास जाते हैं तो उस समय आ, का ये मतलब वर्णन कवि करते हैं, ठीक है। आ, कौन करते हैं भाई, तो तुलसीदास करते हैं, ठीक है, तुलसीदास, ठीक। तो ये आपका जो चैप्टर है वनपथ पर, ठीक है, उससे ये पंक्तियाँ ली गई है, सिंपल। तो अब इसका आप संदर्भ, इस पद्यांश का संदर्भ लिख देना, रेखांकित अंश ये लास्ट में है एक, इसकी व्याख्या, और अनुराग तड़ाग मनु मंजूर कंजकली में कौन सा अलंकार है हमें यहाँ पे ये बताना है, ठीक है। तो देखो अनुराग तड़ाग तथा मनु मंजुल कंजकली में आप लिख देना, इसमें आपका उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा, सिंपल। अब चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। तीसरा प्रश्न जो है आपका देखो संस्कृत गद्यांशों से रहेगा, दो गद्यांश दिए रहेंगे, उसमें से किसी और एक का, ठीक है, दोनों में से किसी एक का आपको संदर्भ लिखना होगा और हिंदी अनुवाद करना होगा। और इसमें संदर्भ लिखते समय लेखकों का नाम नहीं लिखा जाता है, सिंपल तरीके से लिखा जाता है, आप जानते ही हो। और देखो ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषा या केंद्र स्थलम अस्ति, यहीं से आपका पता चल गया पहली पंक्ति से कि ये आपका जो वाराणसी वाला चैप्टर है उससे ही है, ठीक है। वाराणसी वाला आप चैप्टर पढ़ लेना पूरा पूरा, वाराणसी वाराणसी वाला चैप्टर से निश्चित है आपके एग्जाम में आना ही आना है यहाँ हिंदी अनुवाद, ठीक है। तो अब इसका आप संदर्भ लिख दो, हिंदी अनुवाद कर दो, पाँच मार्क मिल जाएगा। एक कर दिए तो इसको करने का मतलब नहीं है। बाकी चलो ये किस चैप्टर से है, तो देखो मानव जीवन से संस्कर संस्करणम संस्कृति ही, यहाँ देखो संस्कृति की बात बात आ रही है, आगे भी पढ़ोगे तो बार बार संस्कृति की बात आएगी, ठीक है। तो ये आपका जो अनिवार्य संस्कृत है ना, उसमें एक चैप्टर है भारतीय संस्कृति, ठीक है, उसी से ये लिया गया है, सिंपल, ठीक। चलो तो मैंने दोनों को बता दिया किस चैप्टर से लिया गया है। अब देखो अगला, ये आपका चौथा नंबर जो है, ये आपका जैसे वो गद्यांश था तो यहाँ पे इसको पद्यांश बोला गया है, ये श्लोक है, दो श्लोक हैं, ठीक है। इन दोनों श्लोकों में से कोई एक श्लोक, ठीक है मेरे भाई, कोई एक श्लोक आपका आ, लेना है और उसका आपको संदर्भ लिखना है और हिंदी अनुवाद उसका करना है, जिसका आपको पाँच मार्क मिलेगा। और देख सकते हो ये पहला आप श्लोक देख सकते हो, ठीक है, कि मान हित्वा प्रिय भवति, क्रोधम हित्वा न सोचती, काम हित्वा अर्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत, ठीक है। चलो तो ये देखो ये आपका ये जो पंक्तियां है ना, ये आपका एक चैप्टर है उसी में जीवन सूत्राणी, ठीक है, जो जीवन सूत्राणी है उससे ये लिया गया है, ठीक। और सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, ठीक है, ये आपका जो भारतीय संस्कृति ही चैप्टर है ना, जो उसमें एक ये श्लोक दिया गया है उसी से ये लिया गया है। तो चलो ये दोनों हो गया, आगे चलते हैं। पांचवा प्रश्न आपका पठित खंड काव्य के आधार पे खंडकाव्य का उत्तर लिखना होगा। इसमें सारे जिलों का खंडकाव्य दिया रहेगा, इसमें से देख लो कि आपके जिले में कौन सा खंडकाव्य आता है। मान लो आपके जिले में कर्ण खंड काव्य आता है तो ये छह वाला प्रश्न कर्ण खंड काव्य है, और इसमें अब दो प्रश्न है, एक दो कर कर, ठीक है। तो दोनों में से कोई एक का, पहले वाले का उत्तर दो या दूसरे वाला का, आपका मन, ठीक। चलो अगला प्रश्न है प्रश्नोत्तर संख्या छः, इसमें दो रहेंगे, छः का क और छः का ख, ठीक है। क में आप लोगों का लेखकों का जीवन परिचय तीन ऑप्शन दिया रहेगा, उसमें से एक का लिखना पड़ेगा, और इस, इसमें कवियों में भी तीन ऑप्शन दिया रहेगा, उसमें से एक का आपको जीवन परिचय लिखना होगा, ठीक, और उनकी एक प्रमुख रचना का नाम, ठीक, जिसका आपको पाँच पाँच मार्क यानी यहाँ से दस मार्क आपको मिलेगा। लेखकों में मैं पहले ही बता चुका हूँ कि जयशंकर प्रसाद का आपको याद होना चाहिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का याद होना चाहिए, ठीक है, और एक तीसरा आप रामधारी सिंह दिनकर का याद कर लो और या और किसी का, लेकिन आचार्य जो जयशंकर प्रसाद है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, इनका याद होना ही होना चाहिए, आपके एग्जाम में फंसता है, ठीक। कवियों में आपको गोस्वामी तुलसीदास जी का, सुमित्रानंदन पंत जी का, और उसके अलावा सूरदास का, और एक आप महादेवी वर्मा का, इन चार लोगों को मैं मतलब बताया हूँ, पहले से बताता चला आ रहा हूँ कि ये याद होना चाहिए, याद है तो आपके एग्जाम में फंस जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे एक श्लोक लिखना होगा, श्लोक आपको तीन याद होगा कम से कम, क्योंकि यहाँ पे आप जो यहाँ पे दो श्लोक आए थे इनको नहीं लिखना होता है कोई अलग सा, तो कम से कम तीन श्लोक याद कर लेना कि आपकी भाग खराब रही, दो श्लोक यहाँ पे जो आपने याद किया वो यहीं पे आ जाए तो एक आपके पास बचेगा, तो यहाँ पे आप लिख लोगे, ठीक, जिसका दो मार्क मिलेगा। अब देखो उसके अलावा देखो अब यहाँ पे आठवां प्रश्न आपका संस्कृत उत्तर से संबंधित रहेगा, ठीक है। आपका यहाँ पे संस्कृत प्रश्नों का उत्तर देना होगा, केवल दो प्रश्नों का उत्तर देना होगा। यहाँ पे आपके पास चार प्रश्न होंगे, लेकिन चार में से किन्हीं दो का ही उत्तर देना होगा। तो देखो भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, तो ये थोड़ा प्रश्न भारी है, ठीक है, तो मान लो इसको आप छोड़ दो, ठीक, इधर आ, आ जाओ, इधर देखो अब इधर दो प्रश्न हैं, सॉरी तीन प्रश्न और हैं, जैसे पुराजय का आसित, तो भाई ये आसान है कि पुराजय एक भारत वीरा आसित, तो इसका उत्तर लिख दो। चंद्रशेखर का आसित, तो भाई चंद्रशेखर कौन था, तो भाई एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी और देशभक्त था, तो चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त च आसित, ऐसे लिख दो। या इसको छोड़कर इसको भी लिख सकते हो कि वीरा केन पूज्यते, तो वीरा वीर पूज्यते। अब इन तीनों में से मान लो भारी था तो उसको छोड़ दिए, ये तीनों आसान है, तो तीनों में से आप इसका और इसका उत्तर लिख दो, या इसका इसका या इसका, आपको मन की नहीं दो का ही उत्तर लिखना है, जिसका आपको दो मार्क मिलेगा, सिंपल। उसके बाद अगला प्रश्न रहेगा, चार यहाँ पे ऑप्शन दिया रहेगा, निबंधों का किसी एक टॉपिक पे आपको चुनकर निबंध लिखना होगा, ठीक है, जिसका आपको सात मार्क मिलेगा। चलो, और दसवां प्रश्न आपका नया जो जोड़ा गया है पत्र लेखन, ठीक है, यहाँ दो टॉपिक दिया रहेगा, एक ऊपर दिया रहेगा, एक नीचे दिया रहेगा, बीच में अथवा दोनों में से किसी एक को चूज कर कर आपको पत्र लिखना होगा, ठीक। अपनी विशेष रुचियों का उल्लेख करते हुए आपको अपने मित्र को एक पत्र लिखना है, या फिर उत्तर मध्य रेलवे में रेलवे को एक शिकायती पत्र लिखना है जिसमें टिकट टिकट निरीक्षक यानी वही टीटी द्वारा आपके साथ जो अभद्र व्यवहार किया गया है उसके खिलाफ, सिंपल। तो इन दोनों टॉपिक पे मैंने लिख रखा है, आप अभी आपको पीडीएफ में बताता हूँ कहाँ मिलेगा उस पीडीएफ में, तो आप अच्छे से पढ़ लेना। और ये आप देखना सात सेटों में से ना, ये दोनों के दोनों सात सेटों में से कम से कम पांच सेटों में तो यही आपके पत्र आएंगे, निश्चित है, ठीक मेरे भाई। तो आप इसको क्लियर कर लेना। बाकी चलो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको पूरा पूरा ये पीडीएफ मिलेगा। देखो पीडीएफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको एक मिलेगी, ठीक है। वो लिंक क्या होगा, मेरा व्हाट्सअप चैनल है, ठीक है, व्हाट्सअप चैनल बोलो या व्हाट्सअप ग्रुप बोलो, उस लिंक पे क्लिक करोगे ना तो आपको ये ओपन खुल ओपन आएगा। एक मिनट में आपको दिखाता हूँ क्या आएगा, ठीक है, एक मिनट।
यहाँ देखो रुको ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। ये देखो उस लिंक पे क्लिक करोगे ना तो आपको ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा, ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा, ये super fast classes लिखकर व्हाट्सअप पे, ठीक है। उस यहाँ पे जो घंटी दिखाई दे रही है ना, यहाँ पे फॉलो का आपको ऑप्शन दिखेगा, तो फॉलो पे क्लिक कर लेना। फॉलो पे क्लिक करोगे तो ये घंटी दिखाई देगी, कटी होगी, तो घंटी पे एक बार, एक बार देखो ये ऐसे कटी होगी, तो इस पर एक बार क्लिक कर कर और नोटिफिकेशन पूरा का पूरा ऑन कर लेना, जिससे जो भी इस ग्रुप में मैं डालूँ आपको सारी चीज़ें मिल जाए। तो वीडियो के, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर ज्वाइन कर लेना। और देखो यहाँ पे मैंने पहले का ही सेंड कर रखा है ये सारा का सारा पीडीएफ का लिंक बनाकर, देखो ये नीचे लिंक है, ठीक है, ये थोड़ा मोबाइल का स्क्रैच हुआ है तो माफ़ करना, ठीक है। तो देखो इस पर लिंक पे आप क्लिक करोगे ना तो ये आप ओके करोगे तो देखो ये आपका पूरा पूरा ये पीडीएफ पूरा पूरा डाउनलोड होने लगेगा, ठीक है। आपका देखो ये पूरे ऊपर पूरा पूरा ये पीडीएफ है, आप लोग देख सकते हो, ये पूरा पूरा पीडीएफ है और नीचे आपका देखो पूरा पूरा ये सोल्यूशन दिया गया है, ठीक है, इसका अच्छे से लिखा गया है। और बाकी अगर आप अभी तक हमारी ऐप डाउनलोड नहीं किए हो तो देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये ऐप भी डाउनलोड कर लेना, ये U P M S P study, आप गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करोगे तो ये ऐप आ जाएगी, ठीक है। ये देख सकते हो ये पूरी पूरी हमारी ऐप है। यहाँ पे आपको सातों आपका सेट हो जो, जो 2023 के सातों सेट है उनका आपको यहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। यहाँ से देखकर अपना दो, 2023 का, ठीक है, माफ़ करना यार, जो 2023 का, 2023 का सात सेट है ना, सातों सेटों को आप लगा लेना, ठीक है। सातों सेटों को अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो फिर आपके उसी में से 40 प्लस मार्क आएंगे, 40 से ज़्यादा, कम से कम 40 से 50 मार्क के तो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के सातों सेटों से आएंगे। तो यहाँ पे सातों सेटों का पीडीएफ दिया गया है, बाकी उनका अच्छे से डिटेल में सॉल्यूशन चाहते हो तो ये आवर कोर्स में आओगे, यहाँ पे आपको निन्यानवे रुपये पेमेंट करने को बोलेगा, आप पेमेंट कर दोगे, ठीक है। या फिर यहाँ पे मेरा नंबर भी दिया रहेगा, अगर कोई पेमेंट करने में दिक्कत हो तो आप कॉल भी कर सकते हो, यहाँ पे ज्वाइन कर लेना। और यहाँ पे आओगे तो देखो यह हिंदी में आकर, ठीक है, और यहाँ पे देखो ये प्रीवियस ईयर पेपर 2023 के सातों सेटों का ये बोर्ड वाला जो ये मॉडल पेपर है इसका भी सोल्यूशन, और यहाँ पे वायरल मॉडल पेपर। तो मान लो आपको प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ना है तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखो पूरा का पूरा वीडियो है, वीडियो से कोई मतलब नहीं क्योंकि टाइम लगेगा वीडियो में। आप यहाँ पीडीएफ में पूरा का पूरा सोल्यूशन दिया गया और इस सबका यहाँ पे मॉक टेस्ट भी दिया गया है, ठीक है, यहाँ पे टेस्ट भी ऐड है। तो आप पीडीएफ से पढ़ो और जो एमसीक्यू है उनका यहाँ पे टेस्ट भी दो, तो सारी चीज़ आपके क्लियर हो जाएंगे। और ये कर कर चले जाना, आपके हिंदी में 70 में 70 मार्क आएगा, कोई रोक नहीं सकता आपको, ठीक है। चलो तो ये रहा आपका बोर्ड द्वारा जारी ऑफिशियल मॉडल पेपर का सोल्यूशन। बाकी आप बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने सारे दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कर देना। चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।